तो है लोग दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे अपने टीवी को connect कर सकते हैं अपने CPU से और उसको use कर सकते हैं monitor की तरह हैं तो आपको लेना है कि HDMI केबल और आपको अपने टीवी के पीछे इस तरह के 2 HDMI पोर्ट मिल जाता हैं आपको simple अपने HDMI केबल को connect कर देना है और केबल के दूसरे साइड आपको connect कर देना है अपने CPU से अपने CPU के पीछे आपको HDMI पोर्ट मिल जाता है आपको simple connect कर देना है और दोस्तों यह आपका CPU connect हो चुका है अपने TV से आप इसको use कर सकते है अपने monitor के तरह है तो इस तरह से आप अपने TV को connect तो कर लोगे और उसको use भी कर लोगे अपने monitor के तरह है बट मेरा एक सजेशन है कि मत करो क्योंकि TV जो है उसका response time बहुत ही कम होता है और monitor का response time बहुत जादा होता है तो आपको use करने में उसकी performance पता लग जाएगा जब यह अपने TV को use करते है अपने monitor के तरह है तो इतनी clarity उसमें नहीं होती जितनी monitor में होती है और दोस्तों वैस comments आपको monitor देता है वो TV नहीं देने वाला है तो मेरा तो यही suggestion है कि TV को TV रहन दो तो वीडियो से कुछ है मिलियो तो वीडियो पर लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब करना ही करना है और मैं मैंता हम से मनी नेक्स्ट वीडियो में